हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel jobs and shorts पे। हमेशा की तरह आज मैं फिर से आपके लिए एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर आया हूं दोस्तों, जो कि हमारे पास निकल कर आई है North Central Railway की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, ये जॉब vacancy है North Central Railway Recruitment 2023, जिसे कि bumper 409 assistant loco pilot, technician और अदर पोस्ट के लिए जारी किया गया है। सैलरी की बात करें तो ये आपको एज पर नॉर्म से मिल जाएगी दोस्तों, जबकि जॉब लोकेशन आपका आगरा, झांसी और प्रयागराज उत्तर प्रदेश ही रहेगा। अगर बात कर लेते हैं इस फॉर्म का आवेदन करने के लिए अप्लाई मोड क्या रखा गया है, तो इसे कंप्लीटली ऑनलाइन रखा गया है दोस्तों। तो आइए बिना देर किए इस जॉब vacancy के बारे में डिटेल में जान लेते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं दोस्तों पोस्ट वाइज vacancy डिटेल्स की। तो Assistant Loco Pilot के लिए 241 vacancy है, Technician ग्रेड 3 के लिए 44 vacancy है, Technician ग्रेड 1 के लिए 28 vacancy है, जूनियर इंजीनियर पोस्ट के लिए 49 vacancy है, केमिकल एंड मेटलर्जिकल असिस्टेंट के लिए 2 vacancy है, जबकि ट्रेन मैनेजर के लिए 45 vacancy है। अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो जिन कैंडिडेट्स ने क्लास टेंथ यानी कि दसवीं कक्षा पास कर रखा है, ITI, class twelfth, diploma, degree या फिर बीएससी कर रखा है किसी भी रिकॉग्नाइज्ड बोर्ड या यूनिवर्सिटी से, वो सारे कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। वहीं अगर पोस्ट वाइज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो Assistant Loco Pilot के लिए आपका क्लास टेंथ के साथ साथ आईटीआई या फिर diploma in mechanical, electrical, electronics या ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से क्यों होना जरूरी है, जबकि Technician ग्रेड 3 के लिए जिन कैंडिडेट्स ने क्लास टेंथ, आईटीआई या फिर क्लास ट्वेल्थ पास कर रखा है फिजिक्स और मैथ साइड से, वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। Technician ग्रेड 1 की बात करें तो इसके लिए आपका बीएससी इन कंप्यूटर साइंस या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से क्यों होना जरूरी है। वहीं जूनियर इंजीनियर पोस्ट के लिए जिन कैंडिडेट्स ने डिप्लोमा इन सिविल या mechanical, electrical, electronics, manufacturing, mechatronics, industrial machining, instrumentation and control, tools and machining, tools and die making, automobile production engineering कर रखा है, वो इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। या फिर जिन कैंडिडेट्स ने BSc in civil engineering, information technology, communication engineering, computer science and engineering, computer science या फिर कंप्यूटर इंजीनियरिंग से कर रखा है, वो इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। अगर बात कर लेते हैं केमिकल एंड मेटलर्जिकल असिस्टेंट की, तो इसके लिए आपका डिग्री इन साइंस से क्या होना आवश्यक है, जबकि ट्रेन मैनेजर के लिए आपका डिग्री यानी कि कोई सी भी बैचलर्स डिग्री क्या होना जरूरी है। अगर बात कर लेते हैं एज लिमिट यानी आयु सीमा की, तो जिन कैंडिडेट्स की आयु 18 वर्ष से लेकर 42 वर्ष के बीच है, 1 जनवरी 2024 से पहले तक वो सारे कैंडिडेट इसके लिए आवेदन कर सकेंगे। वहीं अगर एज रिलैक्सेशन की बात करें तो ओबीसी कैंडिडेट्स को 3 साल तक का, जबकि एससी एसटी कैंडिडेट्स को 5 साल तक का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी इसके लिए आपको कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना है। वहीं selection process computer based test, aptitude test, document verification and medical examination और इंटरव्यू पे बेस्ड होगी। और अगर अंत में बात कर लेते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की, तो इस फॉर्म को भरने की प्रक्रिया 4 अगस्त 2023 से स्टार्ट हो जाएगी, जो कि 3 सितंबर 2023 तक चलेगी। साथ ही इस vacancy से रिलेटेड जितनी भी इंपॉर्टेंट लिंक्स हैं वो सारे आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस पर क्लिक करके आप इसका Official Notification भी Download कर सकते हो और अपने एप्लीकेशन के लिए ऑनलाइन आवेदन करना भी स्टार्ट कर सकते हो। हो सकता है दोस्तों कुछ एक पोस्ट के लिए आपसे एक्सपीरियंस भी मांगा गया हो, इसे आप इसके Official Notification में चेक कर पाओगे। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है या फिर कोई क्वेश्चन है तो उसे आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो फिर मिलता हूँ दोस्तों एक नए वीडियो में एक नई जॉब vacancy की जानकारी लेकर। जय हिंद।